कि नमस्क्राइब फ्रेंट्स आप सभी का एक पर फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिसकस कर रहे हैं एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक पे चुकि आपकी यूजी सीनेट पेपर वांग के हाईयर एजुकेशन सिस्टम के पार्ट के अंतरगत आपका आएगा और टॉपिक आपका मोडिफाइड नेशनल एजुकेशन पॉलिसी यानि की सिच्छा की संसोजित राश्य सिच्छानिती और हम इसको एक और नाम से भी जानते हैं पी ओ ए नैंटी नैंटी टू यानि की प्रोग्राम आफ एक्षन नैं नैंटी एक नाम से भी हम इसको जानते हैं प्रीवजर्ट वीडियो में हमने आपके साथ डिसक्स किया था और हमने आपको बताया था कि जो जो एजूकेशनल पॉलिसी थी उसको हम न्यू एजूकेशनल पॉलिसी यानि की नई सिच्छा निति की नाम से भी हम जानते हैं और ये आपकी नितियां जो थी देखा जाए तो कोठारी आयोग जो आपका एजूकेशन कमिशन जो था आपका नैंटी सिच्टी फोर टू सिच्टी सिक्स का जो दौर था उस समय आपका कोठारी कमिशन की सिफारी से आई थी कोठारी कमिशन यानि डाक्टर दौलत सिंग कोठारी अध्यचे थे राश्टी सिच्छा आयोग के और नैंटी सिस्टी फोर टू सिक्स का दौर था और उस समय इन्होंने सुझाव दिये हमारी सिच्छा प्यवस्था के लिए सुधारने के लिए पहतर बनाने के लिए और आधुमी बनाने के लिए इन्होंने सुझाव दिया और इसी सुझाव को आगे बढ़ाने के लिए क्रियानमीत करने के लिए राश्ट्री सिच्छानिती यानि कि National Education Policy आई तो सबसे पहले जो policy थी वो आई थी 1968 में ठीक है 1968 में आई थी और सासन का समय था इंद्रिया गांधी का हमारी प्रधान मंतरी थी उस समय इंद्रिया गांधी उस समय राश्ट्री सिच्छानित 1968 सबसे पहला आया था जो कि हमने प्रिविएस वीडिम अच्छे तरीके से डिसकस किया था उसके बाद इसी को और बहतर तरीके से थोड़ा सा और ही आधुनिक बना के इसको रिविव करके मतलब रिविव किया गया आधुनिक बनाया गया और फिर आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी यानि कि नई सिच्छानिति आपका 1968 में लाया गया और तब का दौर था आपके राजियू गांदी का शासन था तब राजियू गांदी का उसके बाद इसमें कहागा कि हर पांचवी वर्ष में जो ये नीतियां बनाई गई हैं जो नियम कानून है जिससे कि हमारी सिच्छा वेवस्था और भी बहतर होगी तो जो हमारा उद्यस से था उसको हम सही से अच्छीव कर रहे हैं कि नहीं क्या हमारा विकास ग्रोथ हो रहा है और क्या कमिया रह जा रही हैं इन सब को देखने के लिए हर पांच वर्ष में क्या किया गया इन सब का एक तरह से मुल्यांकन करने की बात कही गई थी इसी इच्छादियत में जो आपका 1986 था ठीक है लिकिन क्या हुआ 1987 में जब ये काम करना इस्टार्ट किया यानि 1986 का जो पॉलिसी था 87 में काम करना इस्टार्ट कर दिया उसी दवरान देखा जाया तो 1989 दो साल बाद ही क्या हुआ सरकार चली गई राजियू गांधी की और प्रधान मंत्री हो गए उस समय में भारत के विश्वनात प्रताप सिंग तो उन्होंने 1999 यान की 1990 1990 में निउ आपका जो एजुकेशन पॉलिस था 1986 का फिर से रिव्यू करने के लिए राममूर्ती कमिटी का गठन किया ठीक है राममूर्ती कमिटी का उन्हीं सो देखा जाये नब्वे में इन्होंने रिपोर्ट प्रस्तुत किया जिसको हम राममूर्ती समित 1990 कहते हैं तो यह जो पॉलिसी आई उसको रिव्यू किया रामामूर्थी कमिटी ने और 1990 में उन्हें प्रिजेंट किया तो उन्होंने कहा कि कम्या है हमारा जो सिच्छा की व्योस्थाय थी जो क्रो करनी चाहिए थी वो नहीं हो रही थी तो इन्होंने अपने पास से कुछ सजेशन दिया और फिर इधी को मोडिफाई करके यानि कि आपका 1986 का जो पॉलिसी था उसी को मोडिफाई किया गया ठीक है और थोड़ा सा और चीजें डाली गई उन्होंने सुझाओ दिया तो उसी को हम जो 1986 का जो संसोधित रूप था उसी को हम सिच्छा की संसोधित रास्री सिच्छानित 1992 कर कहते हैं और इसमें हम प्रोग्राम आफ एक्षन को भी हम इसमें देखते हैं प्रोग्राम आफ एक्षन के नाम से भी इसको हम जानते हैं तो चलिए अगर आपको देखिए समझ में सिर्फ लेक्चर वाइस हमारा नहीं आया है तो प्रिविएस वीडियो में जाके देख लेज़ेगा तो आपको दिख जाएगा कि हमारा जब विशुविद्याल सिच्छा आयोग आया जिसको वराज़ता कृष्ण कमिशन कहते हैं हम इसने हमारे सिच्छा व्यवस्था को एकदम नए तरीके से शुरुआत तरीके से लागू करने की बात कही है पूर पूरा सिश्टम को इन्होंने देखा और हमारे एक देखा जया तो पहला मिल का पत्थर सावित हुआ था उसके बाद हमारा मुदालियर आयोग आया मादमि पहला हमारा जो पॉलिसी थी इंद्रिया गांधी फिर आया राजीव गांधी के दौर में नई सिच्छा नित नाइटीटी सिख फिर हमारा प्रोग्राम आपका जो 1992 में आया जो उस समय का दौर था विश्वनात प्रताप सिंग जो उस समय के प्रधानमंतरी थे इंडिया क तो उन्होंने रिव्यू कराया रामा मुर्ति कमिटी से और रामा मुर्ति कमिटी ने हमें सुझाओ दिया नए तरीके से और हम उसको यहां पे बताएंगे पूरी तरह के से क्योंकि हो सकता आपके एक्जाम में इस से जुड़ा हुआ कोई आई जाया तो कोई ज्यादा टे देखिए एक ची और याद रखिएगा कि जो हमारा 1986 का जो नई से चानित आई थी 1986 उसके बाद 1987 में एक आपरेशन ब्लेक बोर्ट चलाए गया था तो आपरेशन ब्लेक बोर्ट के बारे में हम आपको बताएंगे और यहाँ पे हम रख देंगे आई बटन आपके लिए करके देख सकते हैं आपरेशन ब्लेक बोर्ट मुझतार क्या था कि हमारे सिच्छा की जो सिष्टम था प्राइमरी जो एजूकेशन का उसमें ब्योस्थाओं को और बहतर करना यानि की चाहे चाक से लेके ब्लैक बोर्ट तक और चाहे आपके पानी की ब्योस्थाओं से लेके बिल्डिंग तक हर चीजियों का क्या हुगा कि मतलब विद्याले में इन सब चीजियों को पदान किया जाए इन सब वेवस्थाओं को देखा जाए यह आप्रेशन ब्लैकबोर्ड का मूल चीजिये थी तो हम इस पर डिस्कस करके आपको पता देंगे मतलब अगले वीडियो में यहाँ पे आपको मिल जाएगा कुशिज करेंगे आज ही यहाँ पे अपलोड रहें आपको जो की दोनों वीडियो आप साथ में देख लें तो आपको पता चल गया होगा कि सिच्छा की संसोजी राश्टी सिच्छा नित जो 1986 है जो 1986 थी उसको मोड करके 9P92 में लाया गया जिसको प्रोग्राम आफ एक्षन पी ओए 1992 कहते हैं तो कि इन्होंने क्या सुझा दिया पूरो प्राथमिक सिच्छा संबंदी समिच्छा हैं सुझा तो दो चीज़ें रहेंगे एक समिच्छा कि क्या इनको दिखा और फिर क्या इन्होंने सुझा द तो दिखा देगे कि क्या आपका मिन इसमें सुझा दिया गया देखी कहा गया कि पूरो प्रात्मिक सिच्छा संबंदी समिच्छा हैं सुझा कहा गया समिच्छी ने देखा कि राष्ट्री सिच्छानित 1986 जो हमने कहा जिसको हम new मतलब नहीं सिच्छानित की नाम से जानते से कहा गया कि 1986 के तहद सिश्यों की देखबाल यह सिच्छा की विवस्था की गति बहुत बंध है और सुझाओ दिया गया आपके 1992 में कि समाज के सुविधा विहीं सिश्यों की देखबाल यह सिच्छा के लिए आगनबाडी जो है आगनबाडी किन्र की विवस्था है उसका विस्तार किया जाए और साथ ही आगनबाडी के कारे को समुन्नत किया जाए यानि कि यहां पे आपका सुझाओ निकल के आया कि जो समुनित आपका किया जाए अर्था समुनित का मतलब इंप्रूफ किया जाए उसमें सुधा दिया जाए फिर देखिए यहां पे कहा गया है सिच्छा की सन्सोधित राश्री सिच्छानित के तहत कठित समित ने असपष्ट किया कि प्रात्र Capital सिच्छा के सारभावयं करड के इस कारे को गंभीरता से नहीं लिया जा रहा है। उसने यह अस्पष्ट किया कि ब्लैक बोर्ड योजना के अंतरगत 1990-91 तक प्रचास प्रतिसत प्राथिमिक विद्याले को इसका लाप पहुचाना फिक्स किया गया था। परंतु सिर्फ आपका 30% प्राथिमिक जो विद्याले हैं उनको ही आपरेशनल ब्लैक बोर्ड के जो सुविधा थी उसका लाप पहुचाया जा सका। और 30% के जो भौन बनाए गया है 30% वो अच्छे नहीं है और एकदम उसमें घटिया किस्म के जो हैं सामगरिया का इस्तिमाल किया गया है यानि उसमें जो सामगरी इस्तिमाल की गए हैं एक दम घटिया अस्तर की हैं और कहा गया कि इसमें सुझाओ दिया गया कि प्राथिमिक अस्तर पर सत प्रतिसत नामांकन सुझाओ देखे कहा जा रहा है कि प्राथिमिक अस्तर पर सौप्रतिसत नामांकन और सत्प्रस्थ उपस्थिती और सत्प्रस्थ सफलता के लिए थोस कदम उठा जाये और ब्लेक बोर्ड योजना का क्रियान्यवन उची धंग से सही गति से किया जाये उसने प्राथमी सिछा को मुले परक बराने पर बल दिया तो यहां पी क्या निकल किया आया कि आपका जो सिछा की संसोजी तराश्य से चानीत के तहत गठित समित नेखा कि 1990 से 90 तक 50% प्राथमी दियालोग को लाप पहुचाना था अप्रेशन ब्लैपोर्ड एटीसी जो है लेकि 30% तक जो है उसका लाप ही ले पाए यानि 30% को ही लाप पहुचा जा सका और जो 30% भावन का निर्माड हुआ वो क्या हुआ बहुत घटिया स्तर का हुआ सुझाओ दिया गया कि सत्प्रस्त नमंकन हो विद्यालेम उपस्ति भी सत्प्रस्त है सफलतार की सत्प्रस्त है इसके लिए अच्छे कदम उठा जाए गंभीरता से इसको लिया जाए और आपलेशन ब्लैकबोर्ड को योजना तो थी उसको सही से संचालम किया जाए उसके बाद जो आपका माधिमिक सिच्छा संबंधित इन्होंने समीच्छा किया और सुझाओ दिया तो इन्होंने किया राष्टी सिच्छा ति अब जाए और समें ब्लोगे इन्होंने ध्यात में हमारे सिच्छा वल्स्था चलेगी हाई स्कूल फिर आपका ईंटर और फिर आपका जो graduation की व्योस्था पूरे देश में इसी ढाचे के अनुसार इसी सिस्टम के अनुसार चलेगी इसी ढाचे के नीचे सभी सिच्छा व्योस्था हमारी रन करेगी कहा गया अभी तक जो ये संरचना जो लागू करनी थी वो नहीं लागू हो पाई और देश में अभी तक जो 269 विद्याले खोले गए हैं उनसे कोई लाव नहीं हुगा प्लस टू पर 1995 तक 25% चात्राओं को व्योसाई धारा में लाने का लच्छ है परंथ 1995 तक केवल 25% चात्रों को ही धारा में लाया जा सका इस संदर में समित मेपाला सुझाओ दिया कि इस अस्तरपर राष्टी सिच्छानित का इमानदारी से क्रियानवन किया जाए और दूसरा सुझाओ या दिया कि सारवजनिक इसकूल प्रडाली यानि कामन इसकूल सिच्टम को इमानदारी से लागू किया जाए इसे यह भी सुझाओ दिया कि सिच्छा मुल्य परक होनी शाहिए तो यह माधिमिक सिच्छा समंधित जो सुझाओ दिये इसमें यही चीज़े निकल के आ रही है कि प्लस टू को मजबूत करें इन्होंने कहा प्लस टू क्या है यानि कि जो इंटर का जो आपका दौर है मतलब इंटर का जो प्लस टू का जो विवस्थार हैगा एजुकेसन का उसको काफी मजबूत किया जाए और मजबूत का मतलब था कि इन्होंने कहा कि विवसाइक सिच्छा पर जोग दिया जाए यानि प्रश्टू से बच्चों को क्या किया जाए मोडिफाई मतलब वहीं से गति दे दिया जाए अलग अलग बच्चों को जैसे उनकी जरुवत है उस तरह से यहां से आपका इस्ट्रीम उसको डिवाइड कर दिया जाए तो प्रश्टू को मजबूत किया जाए तथा सुझाओ कहा है हुँआ समिछा किया राश्री सिछानित 1986 में उच्छ सिथा को सलव सुलब बनाने हो तोही स्विद्यालों कि अस्थापना की बात की गई और इसी तहsam स्टर को उठाने के लिए प्रवेस पर नियंत्रण की बात की गई थी यानि कंट्रोल किया जाए प्रवेस का जो सिस्टम है वह नहीं किया गया ठीक है जो कंट्रोल की बात की गई वह नहीं किया गया और सिछकों को कारेका मुल्यांकन करने की बात की गई थी वह भी केवल सिर अगरेजुक का वर्चस अभी तक बना हुआ है और समिती ने कमिटी ने उच्चा के अस्तर को उनत बनाने के लिए महां विद्याले और विस्विद्याले ओर कठोर नियंत्रन और प्र यूविएी चेहने प्रडाली के पालन का सुझालो दिया तो यानि कि निकल के आया कि समित ने उच्छ सिच्छा के अस्तर को और यह बहतर बनाने के लिए महाविध्या ले थे ठीक है और युनिवर्स्टी को कठोर नियंतर कंट्रोल और परविश के चैन की पड़किलिया को और बहतर बनाने का सुझाओ दिया फिर देखिए यहाँ पे निकल के आया है कि विवसाई के उच्छ सिच्छा समिच्छा इन्हों किया और सुझाओ किया दिया तो इन्होंनों समिच्छा में बताया कि राश्टी सिच्छानित 96 में विवसाई के उचित व्योस्था की बात की गई थी computer सिच्छा पर बल दिया गया था और निम्न अस्तर की तकनीक सिच्छा संस्थाओं को बंद करने की बात की गई थी इस बीच computer सिच्छा में तो काफी सुधार हुआ सिच्छा सब यथावत चलता रहा कोई सुधार नहीं हुआ इस संदर में समित ने सिच्छा को रोजगार परक बनाने पर बल दिया और साथ ही रोजगार परक सिच्छा की व्यवसाइक यह तकनीक सिच्छा संस्थाओं के अस्तर को उन्डद बनाने की बात कही उसने सुझाओ दिया कि अखिल भारतिय तक्निक सिच्छा परिशत ठीक है यहाँ पर कहा गया अखिल भारतिय तक्निक सिच्छा परिशत AICTE All India Council for Technical Education को समवधानिक दर्जा दिया जाए और छेत्री कार्याले अस्थापित किये जाए जो तक्निक सिच्छा के उन्नत बनाने के लिए उत्तरदाई हो तो यहां पे निकल यहीं आ रहा है कि यह आपका समीती ने सुझाओ दिया कि सिच्छा को रोजगार परक बनाने पर जोड़ दिया जाए और रोजगार युक्त सिच्छा आपका व्यवसाइक सिच्छा यो तक्निक सिच्छा संस्थानों के अस्तर को अच्छा बनाने की बात की गई तथा सुजाओं में खागया कि अखिले भारती ये तक्निक सिच्छा परिशल AICTE को जो है कानूनी दर्जा दिया जाए तथा छेत्री कारियाल है भी रिजिनल जो आफिसेस हैं कारियाल है जो है उनकी अस्तापना की जाए जिसे तक्निक सिच्छा और भी बहतर हो और उन्नत हो और ये उत्तरदाई हो तक्निक सिच्छा के प्रोग्राम्स के लिए ठीक है आगे देखे कहा गया प्रोड सिच्छा सं मंदी सुझाओ, थेखिए वीडियो काफी लंबा हो रहा है, हमें लग रहा है आपका ज़्यादा पढ़ना ज़रूरी नहीं है, हमें लगता है कि टोटल हम जल्दी-जल्दी आपको बता दें कि क्या सुझाओ ने कि लिए, समीच्छा आप देख लिए, सुझाओ क्या आया, उस पे हम बात कर रहे हैं देखिछे यहाँ पर प्रोड सिच्छा की समिछा किया अरव उन्होंने सुझाओ दिया कि जो प्रोड सिच्छा का कि जिम्यदारी है उसकी देख्रेंक्र pipelines करें द्यॉम्हच ऑफा क devenir करें करें और स्वन्मंत्रा ले। इन तीनों के उपर यह होना चाहिए। लिए सिच्ष्षड-वार्ष्टा में इन्हों ने कहा, कि सच्षड, सच्षड आप लबत याणी कि इफिसियेंट में या शाल होनी चाहिए। और इसके लिए इन्होंने निम्ध जो सिफारिस ने प्रस्तुत की इन्होंने कहा देखिए पुरू प्रात्मिक अस्तर पर इन्होंने जो सुझाओ दिया इसमें कहा कि सिस्वियों को देख भाल स्वास्त देख भाल और स्वास्त में गति लाई जाए और भी तेजी लाई जा और सुझाओ क्या दिया तो इन्होंने कहा कि पिछड़े वर्ग के जो बच्चे हैं उन पे ज्यादा ध्यान दिया जाए सिच्छा में ज्यादा उनको ध्यान दिया जाए और प्रात्मी वा उच्छ सिच्छा के जो विद्याला का अनपात है प्रैमरी और उच्छ प्रैमरी का चार संबंधे एक यानि चार अगर प्रैमरी विद्याला है तो एक उच्छ प्रैमरी विद्याला है तो इसको हटा के दो संबंधे एक करना चाहिए यानि कि अगर दो प्रैमरी विद्याला है तो एक उच्च प्राइमरी भी द्याला होना चाहिए ठीक है इसको इन्हों ने कहा तथा ब्लेक बोर्ड यो जना जो था उसको प्राथमिक अस्तर तक ही सिमिद किया गया था में तो यहां पर आपका कहा गया 1992 में कि यह आपका प्राइमरी तक ही सिमिक ना रहे जाए यह उच्च प्राइमरी में भी आपरेशन ब्रेक बोर्ड को लागू करा जाया तो इसमें देख लीजिए आपके लिए जो चीज़ें थोड़े इंपॉर्टेंट है आप लोग निकाल ले सीगा हमने जो इंपॉर्टेंट देखा वह आपके लिए हमने यहां पर प्रजेंट किया कि देखिए माधिवी सिच्छा संबंदी समिच्छा है सुझाओ दिया इन्होंने तो इसमें टोटल चीज़ें अगर आप पढ़ेंगे इसमें प्रश्टू यानि वेफसाइक सिच्छा पर जोड दिया साय यानि इंटर लेवल पर वेफसाइक पाठेकरम को जोड़ा जाए यहाँ पर यही चीज़ें आपका निकल के आएंगी ठीक है और देखिए कहा गया है कि उच्छ माधिवी विद्यालों को साधा संपन किया जाए समिच ने नववद्य विद्यालों को चालू रखने का सुझाओ दिया और सेज जिलों में सिग्रता सिग्र अस्थापित करने की बात कही नवद्य विद्याले के साथ ही इन्होंने प्रव्यस परिच्छा एं कारिप्रडाली में सुधार की बात कही इन्होंने और यहाँ देखिए इंपोर्टेंट है कि राश्टी सिछानित 1986 के क्रियान्यवन के संबंद में रामा मूर्ती समिती ने अपनी प्रवसूत की और 1992 में सरकार ने इस नित को क्रियान्यवन की समिच्छा करने है तो सिर जनादर रेड़ी को अध्यचता में इस समित का गठन किया तो याद रखिएगा जनादर रेड़ी की समिच्छत की अध्यचता में 1992 में यह आपका यो संसोजी दाश्यचता सिच्छा नित है इनके अंतरगत देखा जाए यहां पर पताया गया है कि इनके अंतरगती इसकी समिच्छा आज चीज़ें की गई आगे चलते हैं यहां भी देख उच्छ संबंदी सुझाओ में इन्हों ने वं ने क्या कहा उजवीच्छ के छेत्री का रियाले खोले जाए पाठेक्रम् विकासकेंद्र योजना जो है उसको जारी रखाच जया है नए पाठेक्रम लागू किये जाए उच्छ को प्रसिछड उच्छ को प बंद किये जाए यहां पर इन्होंने सुझाओ दिया प्रोड सिच्छा संबंधित सुझाओ ने कहा कि समित ने सुझाओ किया कि केंद और 35 सरकारें प्रोड सिच्छा के लिए प्राथमिक्ता दें और उसकी उचित व्योस्था के लिए वित्य यानि कि पैसे की व्योस्था कर उसने यह भी सुजाओ दिया कि 9 साचरों के लिए उत्तर सत्च का रेक्रम हुए 17 सिच्छा की व्योस्ता भी किय चया की आगे कहा गया व्योसाइक सिच्छा समदी समित्च्छा और सुजाओ दिया нормально कि समित ने दीखा कि उस समय तक्नीक सिच्छा की ब्रॉस्ता नहीं तो उन्हों उन्होंने सुजाओ रिया कि अधिल भारती तक्नीक सिच्छा पर्षत का छेटरी समितियां जो उनका गठन की ये जाएं जो नए तक्नीक सिच्छा संसान खोलने नए पाटे करम लागू करने और तक्नीक सिच्छा का अस्थर मानक बनाये रखने के लिए उतर दाई होंगे यानि कि जैसे कि आज इंजिनिंग कॉलेज ओपन होते हैं उसके लिए ये टोटल मतलब अपनी जिम्मधार रखेंगी कि कहां कैसे लाइसे कि देना है और कहां पे नए विद्याले खोलना है इसकी जिम्मधारी ये लो निभाएंगे कहा गया सिच्चक सिच्चा संबंधी समिच्चा की गई और सुझाओ दिया गया कि सिच्चक सिच्चा से संबंधी समित ने पहला सुझाओ दिया कि किसी भी अस्तर के सिच्चक सिच्चा पाठिकरम में प्रवेस की प्रडाली में सुधार किये जाए दूसरा सुझाओ दिय जाए जिसमें भारती भासाओं की विगास के लिए स्वतंत रूप से कार्याद कर सकें दूसरा सुझाओ दिया गया कि माध्यमिक पूरे देश में त्रिभासा सुत्र यानि कि आपका ठी लेंग्यूज फार्मूला समान रूप से लागू के जाए और तीसरा सुझाओ यह दिया कि उच्छे सिच्छा अस्तर भारती भासाओं का प्रियोग को प्रत्साहन किया जाए त्रिभासा सुत्र आपका देखा जाए तो क्या कहा गया था कि एक आपका जैसे हिंदी है दूसरी भासा आपका इंग्लिस है और एक आपका ऑप्शनल रहेगा इस तोर पे पूरे देश में यह आपका सिच्टम लागू होगा इस पे उन्होंने बात कही देखिए यह प्रसाशन और वित्रसंबंदी सुझाओ ने तो संसाधनों का सरवाधिक उपयोग उसकी विवस्था करें और उच्य सिच्चा तक्नीक कई उस्चा को धिरे धिरे स्वविथ पोशित बनाए तो इन्होंने यह चीज़ें आपकी में तो देखिए यहां पे हमने तोल्टल आपके साथ डिसकस किया थोड़ा सा ब्रLANवें में तो आप देखेंगे कि प्रोग्राम अफ एक्षान में मूल चीज़ें क्या बदल निकली नहीं ठीक है वह आप देख लीजिए आप देखिए आपका जो राष्ट्री सिच्छा संसोधी राष्ट्री से च्छानित थी उसमें ये चीज़ें आपकी भारत सरकार ने 1992 में रा निकल के आएंगी देखिए यहां पर कहा गया है कि भाग जो अलग-अलग पार्ट हैं किस-किस भाग में क्या के चीज़ें की गई और किस भाग को छुगा ही नहीं गया यहां पर सब चीज़ें आपकी रखी गई हैं इस पर आप देख सकते हैं क्योंकि जो आपका नई सब्सक्राइब बताई गई थी कि क्या क्या होनी चाहिए सिच्छा व्यवस्था में तो आपका जो 92 था प्रोग्राम अफ एक्सम था संसोदी राष्ट्री सिच्छानित थी उसमें जो नई चीज़ें यहां पर टोटल चीज़ें दी गई हैं तो आप देख सकते हैं क्या च हमारा रिक्वेस्ट रही रहेगा कि आप लोग सबसे इंपोर्टेंट चीज़ें यह जानिए कि किस समय आया किसके लिए ठीक है में जो इसके लिए जो लोग काम किये वो कौन थे और किसके लिए यह आपका एजुकेशन पॉलसी आई थी यह चीज़ें आपको ध्यान में आप से पूछा जा इससे वे इससे जुड़े हुए सवात कुश्चन्स तो आप इसका करेक्ट आंसर देश गए तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही और इससे जुड़ा हो कोई भी आपको एक्स्ट्रा इंफोर्मेशन लेना हूं कमेट करिए और जब तक कि हम नेक्स इस वीडियो नहीं लाते हैं तब तक के लिए थैंक्स वूचिंगे इसके सिनल चैनल और आपका दिन बहुत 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 सुखो